Solve Real Life Problems Involving Percentages. Question है जी कि in a school 85% of the students were promoted to the next classes. What fraction of the students were failed? मतलब एक स्कूल में अगर 100% टोटल स्टूडेंट्स हों तो उनमें से 85% स्टूडेंट्स पास हो गए हैं। हमें बताना यह है कि जो फेल्ड स्टूडेंट्स हैं उनकी क्या fraction होगी, ठीक है। यानी हम सबसे पहले percentage में देख लेते हैं कि फेल्ड स्टूडेंट की percentage क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखते हैं promoted students is equal to is equal to 85%. Total students is equal to 100%. Failed students, अब failed students वो हैं जो कि हम कहेंगे कि नेक्स्ट क्लासेस में प्रमोट नहीं हुए, और वो कैसे आएंगे? टोटल स्टूडेंट्स में से आप प्रमोटेड स्टूडेंट्स को जो है वो निकाल लें, डिफरेंस ले लें, तो फेल्ड स्टूडेंट्स आ जाएंगे जो कि आ जाते हैं 15%, यानी 85 में अगर 15 मोर ऐड करें तो 100% बन जाएगा, ठीक है। तो ये 15% आ गए। और अब fraction बतानी है तो हम जानते हैं कि जो हमारे पास fraction है, percentage है, वो आउट ऑफ 100 को कहा जाता है, यानी 15 ओवर 100। तो ये एक fraction आ गई और इसे इसकी लोवेस्ट फॉर्म तक भी लाया जा सकता है। यानी देखें 5 के टेबल से 5 को 3 से मल्टीप्लाई करें 15, 5 को 20 से मल्टीप्लाई करें तो 100 आता है। तो हम कह सकते हैं for every three, sorry, for three students, so 3 students were failed फॉर एवरी, यहाँ पे लिख लेते हैं फॉर एवरी ट्वेंटी स्टूडेंट्स, यानी कि हर बीस में से तीन बच्चे फेल हैं। इस तरह एक स्कूल की स्ट्रेंथ जितनी भी होगी, हम अगर उसका फिफ्टीन परसेंट ले आए तो उसमें से हमें पता चल जाएगा कि ये स्टूडेंट्स फेल्ड हैं और बाकी जो रिमेनिंग होंगे वो पास होंगे। और टोटल भी अगर हमें पता हो तो फिर हम टोटल से, मतलब जैसा मैंने बताया कि उसका फिफ्टीन परसेंट ले लें हम, तो हम फिर यूं लिख सकते हैं कि जितने तमाम स्टूडेंट जो फेल्ड होंगे आउट ऑफ जो टोटल स्टूडेंट्स हैं वो भी हम फिर बता सकते हैं।